Hello nursing masters, तो मेरी आज की ये वीडियो टीचिंग के ऊपर बेस्ड ना होके सिर्फ और सिर्फ आपको अपील करने के लिए है, रिक्वेस्ट करने के लिए है कि प्लीज़ हमारी जो वीडियोस हैं वो आपकी जो है इम्प्रूवमेंट, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट और ऑब्वियस है मार्क्स को अपलिफ्ट करने के लिए हैं। और हम जो है हमारी वीडियोस कई सारे सोर्सेज जैसे कि internet, कई सारी हैवी क्वालिटी की बुक्स जो हैं और हमारा जो खुद का teaching experience है उसके ऊपर बेस्ड हैं। तो मैं यहाँ पे सभी मेडिकल, फार्मेसी, नर्सिंग और अदर पैरामेडिकल जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनसे यही अपील करूँगा कि वो वीडियोस के साथ-साथ खुद के नोट्स बनाएं, खुद वीडियोस को देखें, समझें और अच्छे से जो है इनको जो है अपना वी कैन से फ्यूचर के लिए पढ़ें। वी I will say just कि फ्यूचर के लिए पढ़ें, अपनी पर्सनैलिटी को बनाएं और अपनी जो पर्सनैलिटी है उसके अंदर निखार लेके आएँ। मैं जस्ट इतनी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ as a teacher, as a friend कि आप जो है मैक्सिमम टाइम को यूज़ कीजिए ड्यूरिंग संडे, एनी हॉलीडे और अपने पर्सनल टाइम में से टाइम निकाल के जब भी हो सके ना सिर्फ मेरी वीडियोस बट अदर सोर्सेज से भी स्टडी कीजिए। यही वो टाइम है, चार साल तीन साल जो भी आपको लाइफ ने दिया है, आप पर्सनैलिटी को बना सको, निखार सको। अरे बेकार है वो टीचर जो कहते हैं कि आपके अंदर पोटेंशियल नहीं है, आप कुछ कर नहीं सकते या आपकी इंप्रूवमेंट नहीं हो सकती। मैं बिलीव करता हूँ कि एक बार आप खुद हिम्मत कीजिए, आगे हाथ बढ़ाइए। हम यहाँ पे मैक्सिमम वीडियोस बनाने के लिए बैठे हैं, आपके हर एक टॉपिक को कवर करेंगे, ये हमारा प्रॉमिस है। बट आपको भी उतनी ही जो है हार्ड वर्क एक बार करना पड़ेगा। अब की बार तीन साल या चार साल कर लिया, उसके बाद सारी लाइफ की मौज है, आपको टॉपिक्स क्लियर हैं, अनाटमी हो, फार्मेसी हो, मेडिकल सर्जिकल हो, कोई भी नर्सिंग का सब्जेक्ट हो, आपको टिप्स पे होगा। मेरी just as a teacher, as a friend इतनी सी अपील है कि हमारे वीडियोस को मैक्सिमम सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि हम व्यूज़ के लिए नहीं पढ़ाते, व्यूज़ के लिए नहीं पढ़ाते, हम पढ़ाते हैं just to deliver the quality. मैं चाहता हूं कि मेडिकल एंड नर्सिंग के स्टूडेंट्स ये समझें कि कहाँ पे उनकी लाइफ में डार्कनेस है, कहाँ पे लाइट की कमी है, उनको जो है समझना चाहिए कहाँ पे जो है बॉडी के फंक्शंस हैं, डिजीज़ हैं, फार्मेसी है, ड्रग्स हैं, और वो मोटिवेटेड रहें। जब अंदर लाइट होती है तो बाहर भी लाइट होती है, आपको हर तरफ रोशनी दिखाई देगी। डीग्रेड होने से, डीमोटिवेट होने से बात नहीं बनेगी। सप्लीमेंट्री एग्जाम भी आते रहते हैं, जाते रहते हैं, but stay motivated and move ahead for your topics, for your personality, for your knowledge. तो मैक्सिमम ये वीडियोस जो हैं उनसे नोट्स प्रिपेयर कीजिए, साथ में टेक्स्ट बुक्स फॉलो कीजिए। आपकी पर्सनैलिटी में डे बाय डे जो है वो इम्प्रूवमेंट प्लस निखार जो है वो आता जाएगा। ठीक है, मेंटल निखार पे फोकस कीजिए, फिजिकल तो अपने आप होता ही चला जाएगा। जब आपकी प्रेज होगी, आपकी तारीफ होगी, आपकी परसेंटेज बढ़ेगी, तो आपके अंदर वैसे ही निखार आ जाएगा, आपकी वैसी रिस्पेक्ट बढ़ जाएगी, आप सभी को प्यारे लगने लग जाओगे। जब आपकी पर्सनैलिटी में दम होता है, सब कुछ सेट हो जाता है। So it's my request to please subscribe and share this channel as much as you can, please. Thank you for watching.